नमस्कार, आदाब। हफ्ते की बात urmilesh के साथ के इस अंक में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे कल जो संसद में अविश्वास प्रस्ताव पेश हुआ सरकार के खिलाफ, उसी के बारे में। और इस पे चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं urmilesh जी। शो में बहुत बहुत स्वागत सर। तो पहला सवाल तो यही कि दरअसल ये प्रस्ताव क्यों लाई विपक्ष, क्योंकि सरकार के पास जाहिर सी बात है कि बहुमत तो है ही सदन में, लेकिन फिर भी ये प्रस्ताव लाने का क्या के पीछे की मंशा क्या थी?
नहीं, ये बड़ा वाजिब सवाल है क्योंकि लोकसभा जो भारतीय संसद का लोअर हाउस है, उसमें अगर देखा जाए तो मौजूदा जो सरकार है उसको पूर्ण बहुमत है, प्रचंड बहुमत है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन अविश्वास प्रस्ताव कई बार सिर्फ बहुमत का परीक्षण नहीं होता है, सिर्फ इस बात के लिए नहीं आता है कि सरकार को बाहर करना है, डिसलॉज करना है और नई सरकार बैठाना है, ये केवल उसका एजेंडा नहीं होता है। ये ज़रूर है कि अविश्वास प्रस्ताव की जो बुनियादी धारणा है हमारे संविधान में और हमारे पार्लियामेंट्री प्रैक्टिस में, उसमें ये अहम है। लेकिन हमने अतीत में भी देखा है और पार्लियामेंट्री रूल्स कई बार प्रैक्टिस जो है और कई बार जो परंपरा है उससे भी निकलते हैं और वो भी एक तरह से नियम जैसे हो जाते हैं। तो हमारे यहाँ जो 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 इस तरह के अविश्वास प्रस्ताव आते हैं, कई बार ऐसा भी हमने देखा है कि वो समाज में, देश में, सियासत में जो बड़े सवाल हैं और उन पर जनता के बीच में एक नाराज़गी है सरकार के प्रति, अपोजिशन उसको गलत देश के लिए मान रहा है, समाज के लिए, जनता के लिए गलत मान रहा है, तो ऐसे मुद्दे पर वो लेकर आता है अविश्वास प्रस्ताव ताकि वो सरकार को झकझोर सके। और सरकारें अगर जवाबदेह नहीं हैं, संवेदनशील नहीं हैं, सवालों पर वो जागरूक नहीं हैं, वो अनदेखी कर रही हैं इन सवालों का जो जनता की तरफ से उठ रहे हैं या विपक्ष की तरफ से उठ रहे हैं, तो भी कई बार लोगों को लगता है कि कार्यस्थगन प्रस्ताव लाएं, एडजर्नमेंट मोशन, या अगर उससे भी बात नहीं बनती है तो हम अविश्वास प्रस्ताव लाएं। भारत के इतिहास, संसदीय इतिहास में पहला जो अविश्वास प्रस्ताव आया था, मैं समझता हूँ पंडित नेहरू के ज़माने में 1963 में आया था और उसमें जेबी कृपलानी साहब ने पेश किया था। उस वक्त तो पंडित जवाहरलाल नेहरू के सरकार के पास पूर्ण बहुमत था और वो लोकप्रिय भी थे। ये बात सही है कि भारत चीन युद्ध के बाद लोकप्रियता में बहुत गिरावट आई थी, लेकिन फिर भी समाज में, देश में उनकी जो एक स्थिति थी वो अच्छी थी। लेकिन अविश्वास प्रस्ताव आया ठीक उसी तरह से मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वो दोनों की तुलना की जाए, लेकिन मैंने उदाहरण आपको दिया कि अविश्वास प्रस्ताव कई बार सरकार डिसलॉज करने के लिए नहीं, बल्कि सरकार की नीतियों पर सवाल जो उठ रहे हैं समाज की तरफ से, विपक्ष की तरफ से, जनता की तरफ से, उनको और ठोस बनाने के लिए लाया जाता है। इसीलिए ये प्रस्ताव मैं समझता हूँ कि विपक्ष की तरफ से लाया गया।
जी, तो जैसे मीडिया की जो खबरें हैं उनके हिसाब से वो सब जगह ये आ रहा है कि विपक्ष की ये दरअसल हार है, विपक्ष के पास कुछ नहीं है और सरकार के पास ना सिर्फ प्रचंड बहुमत है बल्कि उनके पास हो सकता है कि इतने उनके गिरावट नहीं होगी अगले चुनाव में, या इस तरीके की जो बात है। तो आपको क्या लगता है कि ये जिस तरीके से गिरा ये प्रस्ताव, ये क्या विपक्ष की हार के रूप में देखा जाना चाहिए?
नहीं, <laughs> जब पहले ही ये तय है कि विपक्ष के पास शक्ति संतुलन अगर देखा जाए, दलगत स्थिति सदन की अगर देखी जाए, तो उसमें विपक्ष के पास बहुमत नहीं है। अगर ये चीज़ पहले से साफ है तो मैं समझता हूँ कि मीडिया की ये अपेक्षा, या मीडिया में या सियासतदानों के बीच या ऑब्जर्वर्स के बीच ये सोचना कि विपक्ष जीत जाएगा, ये ऐसा होता नहीं है। ये तब होता है जब बहुमत और अल्पमत के बीच में कुछ एक अंकों का फ़र्क होता है। जैसे हमने वाजपेयी सरकार के दौरान देखा एक बार, हमने मोरारजी भाई की सरकार के समय देखा जब सरकार गिर गई और एक्चुअली परीक्षण से पहले ही मोरारजी भाई ने इस्तीफा दे दिया था। अभी कर्नाटक में हमने देखा, कर्नाटक असेंबली में। तो ऐसी स्थितियों में ये हम सोचते हैं कि भाई कौन सरकार जीतेगी कौन हारेगी। इसमें तो तय था कि बहुमत मोदी जी की सरकार के पास है। दरअसल ये न तो हम ये कहेंगे कि ये सरकार की विजय है, हाँ ठीक है, संख्या के हिसाब से उनकी जीत थी, वो पहले से ही जीत रहे थे, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर राजनीतिक तौर पे देखा जाए तो मैं समझता हूँ कि जो विपक्ष जो संख्या बल में कमज़ोर था, कमतर था सत्ता पक्ष से, वो इस अविश्वास प्रस्ताव के दौरान सत्ता पक्ष पर भारी पड़ा। क्यों भारी पड़ा? क्योंकि जो सवालात उठाए गए और जनता उन सवालों को सुन रही थी, उन सवालों पर कन्विंसिंग जवाब सत्ता पक्ष की तरफ से नहीं आया। और ये दो सवाल मैं समझता हूं कि बहुत महत्वपूर्ण है। मीडिया ने इस पर ज़्यादा फोकस नहीं किया है। कुछ एक प्रिंट मीडिया में कुछ एक जगह चीज़ें आई हैं, कुछ वेबसाइट्स पर आई हैं। मेरे हिसाब से दो बड़े महत्वपूर्ण सवाल विपक्ष ने उठाए, खासकर राहुल गांधी ने। पहला सवाल उन्होंने सीधे ये उठाया कि भाई ये सरकार जो नीतियां बना रही है, आर्थिक नीतियां खासकर, वो 15-20 बड़े कारपोरेट जो घराने हैं, कारपोरेट जो कप्तान हैं, उनकी इच्छा या सहमति से बना रही है, उनके इर्द गिर्द ये सरकार मंडरा रही है नीति बनाने के लिए। उन्होंने अपने शब्दों में कहा कि ये सूट बूट 15-20 जो कप्तान हैं, कारपोरेट घराने हैं सूट बूट वाले, उनकी कंसल्टेशन में, उनकी संगत में ये सरकार के टॉप लोग रहते हैं और नीतियां उनके द्वारा बन रही हैं, उनके जरिए बन रही हैं। एक सवाल ये उठाया, इसका उन्होंने कुछ उदाहरण भी दिया।
दूसरी बात जो उन्होंने कही वो उठाई रफाल जो विमान सौदा है, और रफाल विमान सौदे में उन्होंने एक गंभीर सवाल उठाया जिस पर सदन में आपने देखा होगा, देश की जनता ने देखा कि काफ़ी हंगामा हो गया और उस हंगामे में, उस शोर शराबे में रक्षा मंत्री को कुछ कहते सुना गया, उसमें अनंत कुमार जी जो संसदीय कार्य मंत्री हैं उनको कहते सुना गया, कई मंत्रियों की बेचैनी दिखाई पड़ी, खासकर खड़े होने लगे और कुछ सदन में भी लोग आते दिखे सत्ता पक्ष के। अब ये जो दो सौदे हैं, दो जो मामले उठे, इन दोनों पर अगर आप सरकार का जवाब देखिए, राहुल गांधी ने ये कहा कि भाई हमने, हमारे समय विमान का सौदा चल रहा था, उस समय 520 करोड़ में एक विमान तय हो रहा था, अभी 1600 करोड़ का मामला एक विमान का है। हम नहीं जानते कि क्या और सौदे की क्या असलियत है, क्या डिटेल्स हैं, सरकार ने जनता के सामने नहीं रखा। उनका इशारा था कि इसमें कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार हुआ है, कहीं ना कहीं ऐसी डीलिंग है जो जनता द्वारा समाज के बीच छिपाई जा रही है। सरकार ने जो इस पर स्पष्टीकरण दिया वो कहा कि गोपनीयता के प्रावधान से हम बंधे हुए हैं और फ्रांस की सरकार से हमारा ये प्रावधान, ये सौदा है और ये हम किसी प्राइवेट पार्टी से नहीं बल्कि सीधे सरकार से हमने बात की है और ये सौदा उसमें, और इसलिए हम उससे बंधे हुए हैं। उन्होंने बल्कि फ्रांस के राष्ट्रपति से राहुल गांधी की जो कथित बात की बात उन्होंने कही थी, हम कथित कहेंगे, हम नहीं जानते कि बात क्या हुई थी, कथित बात का भी उन्होंने खंडन किया सरकार की तरफ से और कहा कि ये प्रावधान ही ऐसा है। अब सवाल यह है, मैं नहीं कह रहा हूँ, मैं एक जर्नलिस्ट हूँ, मेरे पास सौदे के डिटेल्स नहीं है, लेकिन एक आम दर्शक, एक आम नागरिक की तरह हमें इस बात को पूछने का अधिकार है कि भाई जब आप इन्हें ये कहा कि अतीत में अनेक सौदे जो हैं भ्रष्टाचार वाले हुए, आपने बोफर से लेकर तमाम सौदों के बारे में कांग्रेस की रिजीम जब उस समय थी उस पर इल्ज़ाम लगाए, यहाँ तक कि यूनाइटेड फ्रंट के समय भी आपने इल्ज़ाम लगाए, आपने एक बार सुखोई को लेकर इल्ज़ाम लगाया जब विपक्ष की सरकारें थीं, आज के विपक्ष की, तो आपको आपका ये फ़र्ज बनता है कि आप कोई पर्देदारी ना रखें। ये गोपनीयता के प्रावधान की पर्देदारी क्या है जो बार बार जिसका हवाला दिया जा रहा था माननीय प्रधानमंत्री जी की तरफ से, रक्षा मंत्री की तरफ से और सरकार के सारे नुमाइंदों की तरफ से, और BJP के जितने प्रवक्ता हैं टेलीविजन चैनलों पर कल शाम यही बैठकर बोल रहे थे, भाई हम गोपनीयता के कानून से बंधे हुए हैं। और भाई गोपनीयता का प्रावधान यह है क्यों? सौदा है, हमने अपने घर का सामान खरीदा, हम अपने घर आकर शेयर करते हैं कि हमने सब्जी कितने में खरीदी, दूध कितने में खरीदा, लोहे का सामान कितने में खरीदा, चेयर्स या फर्नीचर्स कितने में खरीदी। लेकिन आपने अगर जहाज हमारी रक्षा के लिए खरीदा है तो आपको बताना चाहिए कि जहाज कितने में है, टोटल उसकी कीमत क्या है, ये क्या पर्देदारी है। तो ये जो कहा जा रहा है, मैं समझता हूँ कि वो एक बड़े सवाल खड़ा करता है। तो ये दो जो मुद्दे हैं, मैं समझता हूँ इन पर सरकार परेशानी में पड़ी।
आपने राहुल गांधी की बात की, तो जो कल के पूरी चर्चा में जो दो एक भाषण जो सबसे ज़्यादा चर्चित रहे वो एक राहुल गांधी का और दूसरा जो नरेंद्र मोदी ने अपना जवाबी भाषण दिया। तो उनके भाषणों के बारे में आप क्या कहेंगे? और इसके साथ ही जब राहुल गांधी संसद में सबके सामने जाकर प्रधानमंत्री को गले लगाते हैं और ये इस तरीके की जो बॉडी लैंग्वेज है, जो जेस्चर्स हैं, इसके खिलाफ भी बहुत सारी चीज़ें मीडिया में आ रही हैं कि ये मर्यादा को उन्होंने थोड़ा खंडित किया है या क्या है, तो इसके बारे में आप क्या?
भाई मैं इस बार इस विषय पर यही कह सकता हूँ, उन लोगों से सवाल करना चाहता हूँ जो लोग ये बात कह रहे हैं कि सदन में उन्होंने ऐसा किया, उनको नहीं करना चाहिए था, मर्यादा का उल्लंघन है। तो क्या मर्यादा ये है कि वहाँ मारपीट की जाए सदन में, सदन में माइक उठा करके फेंके जाएं, सदन में कागज़ फेंके जाएं, सदन में नोट दिखाए जाएं? हमने तो ये भी देखा है, हमने कई विधानमंडलों में ये भी देखा है कि लोग वहाँ पर तमाम तरह की उल जलूल फिल्में देखते रहते हैं लैपटॉप अपने मोबाइल पे। तो हमारा ये कहना है कि जो उल जलूल है उसको तो आप नहीं कह रहे हो, लेकिन अगर कोई जाकर गले लग गया तो इसे आप कह रहे हो कि मर्यादा का उल्लंघन हो गया। I think देखिए, राहुल गांधी नए ज़माने के नेता हैं। मैं कोई राहुल गांधी का कोई बहुत बड़ा प्रशंसक नहीं हूँ। मैं जैसे हर नेता का प्रशंसक या आलोचक होना चाहिए एक पत्रकार को, अगर वो कुछ अच्छा करता है तो उसकी प्रशंसा कीजिए, अगर वो गलत करता है तो आलोचना कीजिए। न जाने कितनी बार चैनल की बहसों में, अपने लेखों में, अपनी टिप्पणियों में मैंने राहुल गांधी के खिलाफ लिखा होगा, उनकी आलोचना की होगी। लेकिन हमारा ये कहना है कि उनमें एक चीज़ ज़रूर है, वो नयापन है। नयापन ये है कि उनकी उम्र भी कम है, अनुभव भी कम है और अलग बैकग्राउंड भी है, वो देश विदेश घूमे हुए हैं। हमारे पुराने ज़माने के बहुत सारे नेता बहुत अलग ढंग की दुनिया में रहते थे, अलग ढंग की दुनिया में जिया जिया उन्होंने, तो उनके अपने संस्कार थे सोच के, विचार के। आज का जो युवा वर्ग है वो नए ढंग से सोचता है। मुझे नहीं लगता कि राहुल गांधी ने अगर प्रधानमंत्री को गले लगा लिया जा करके तो इसमें कोई बुराई है। मैं तो समझता हूँ कि प्रधानमंत्री चूँकि वो भी अपने को आधुनिक कहते हैं, कम से कम अपने हाव भाव में आधुनिकता उनके वो प्रदर्शित करते हैं। जब भी विदेश जाते हैं तो तुरंत गले लगते हैं बड़े नेताओं के, चाहे वो पुतिन हों, चाहे वो डोनाल्ड ट्रंप हों, बराक ओबामा साहब हों, शी जिनपिंग हों, जिन नेताओं से भी वो मिलते हैं तुरंत गले मिलते हैं। तो गले लगना तो मोदी जी को पसंद है, तो राहुल जी ने गले अगर उनको लगा लिया तो इसमें क्या बुराई है? मुझे नहीं लगता है कि इसमें कोई बुराई है कि इसमें सत्ता पक्ष को या उसके प्रशंसक मीडिया को इस पर नाराज़ हो जाना चाहिए कि साहब ये मर्यादा का पालन नहीं है। मर्यादा का पालन मर्यादाएं बहुत होती हैं। दूसरी बात कि टकराव जिस समाज में इतना है, इतनी हिंसा है, इतनी नफरत है, और जिस वक्त वो भाषण कर रहे थे नफरत की राजनीति पर राहुल गांधी, उसको कंक्लूड करने के बाद वो गए वहाँ मिलने। I think it was a symbolism. आप कह सकते हैं कि इसमें एक अटपटापन था, एक तरह का अटपटापन वो आप कह सकते हैं, लेकिन यही अटपटापन कई बार नई पीढ़ी को पसंद आता है और नई पीढ़ी का ये एक तरह से मुहावरा भी होता है, एक तौर तरीका भी होता है। तो मुझे इसमें कुछ भी गलत नहीं लगता। अब किसी ने कहा कि उन्होंने आंख मार दी, अरे भाई उन्होंने आंख ही मारी ना, बहुत सारे लोग तो वहाँ पर न जाने क्या क्या सदन में पटक देते हैं। तो इसको कौन सी ऐसी बात इस पर कि इस पर बहस की जाए। असल बहस यह है कि जो डिबेट हुई है उसमें मुद्दे क्या उभरे हैं। मीडिया का एक बड़ा हिस्सा, चैनलों का खासकर, इससे कल बचता नजर आया। मुझे लगता है कि वो एक गैर जिम्मेदाराना भूमिका है। बहस होनी चाहिए कि इन चीज़ों से निकला क्या और देश के लिए, हमारे समाज के लिए, पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स के लिए उससे क्या अचीव हुआ। देखो सोनाली, लगभग 30 एक साल का मेरा अनुभव है भारत के विधानमंडलों को और पार्लियामेंट को कवर करने का, एक जर्नलिस्ट के तौर पे सदन के अंदर रहकर प्रेस दीर्घा में। मैंने अपने जीवन में बेहतरीन भाषण सुने हैं। हमने विपक्ष के और सत्ता पक्ष के उन टॉप पॉलिटिशियंस को डेलिबरेट करते हुए, उनको संबोधन करते हुए सुना है, जो अपने समय के नहीं बल्कि मैं तो कहता हूँ कि वो युगों युगों तक उनका नाम रहेगा अच्छे वक्ताओं में, अच्छे पार्लियामेंटेरियन में। भूपेश गुप्ता हैं, सोमनाथ चटर्जी हैं, इनसे पहले के बहुत सारे और लोग हैं। I mean एक से एक हमने देखे हैं, विपक्ष में हमने देखे हैं और बाद में मुख्यमंत्री बने जो नेता थे, जैसे कर्पूरी ठाकुर हैं बिहार में, उत्तर प्रदेश में बहुत सारे लोग हैं। तो एक से एक अच्छे, रवि राय जैसे स्पीकर हमने देखे हैं, सोमनाथ चटर्जी का नाम मैंने लिया ही आपको। तो हमारा ये कहना है कि उस हिसाब से अगर उस पैमाने पर हम देखते हैं तो ये जो दोनों भाषण हैं प्रमुख नेताओं के, वो एवरेज माने जाएंगे। खासकर राहुल गांधी का भाषण औसत भाषण है, ठीक ठाक है, पहले जिस तरह से बोला करते थे राहुल उससे बेहतर माना जाएगा, लेकिन मेरे हिसाब से एक औसत भाषण था। प्रधानमंत्री जी चूंकि एक भाषणकर्ता के रूप में वो देश में बड़े विख्यात हैं, तो उनके भाषण से मुझे ज़्यादा निराशा हुई, क्योंकि उनके भाषण में कुछ भी नया नहीं था। वही जुमलेबाजी, वही पुरानी बातें, जितनी दलीलें उन्होंने अपनी सरकार के द्वारा विकास के एजेंडे, विकास के कार्यक्रमों को लागू करने के दिए, वो मैं समझता हूं कि गाजियाबाद से लेकर गाजीपुर तक, बनारस से लेकर के बदायूं तक न जाने कितनी बार उन्होंने ये बातें कह दी होंगी। और देश के हर एक शहर में जहां जहां वो जाते हैं, वो नीम कोटेड यूरिया से लेकर के और तमाम एनपीए के सवाल उठाते हैं कि एनपीए जो था हमारे समय जितना है उससे ज़्यादा यूपीए के समय रहा। हमारा बस ये कहना था कि इन दो भाषणों के बीच में जो पक्ष और विपक्ष की कशमकश है उसको देखा जाना चाहिए, वो बड़ा दिलचस्प है। और वो ये था कि विपक्ष के कई वक्ताओं ने, कई सदस्यों ने मॉब लिंचिंग का सवाल उठाया, हिंसा का सवाल उठाया। भले ही वो बहुत ही स्वनामधन्य उनके नाम नहीं, बड़े नाम नहीं हो सकते, लेकिन लोगों ने उठाए सवाल, सदस्यों ने। और हर सदस्य वहाँ ये नहीं देखा जाता है सदन में कि वो बड़ा नेता है या छोटा नेता है, वो जनता का प्रतिनिधि है। इस हिसाब से मैं इस पूरी बहस को देख रहा हूँ कि महत्वपूर्ण सवाल उठाए गए और लोगों ने ये देखा कि हाहाकार मचा हुआ है देश में इस वक्त, खासकर उन लोगों में जो मारे जा रहे हैं, जिनको सताया जा रहा है। ये मार्जिनलाइज्ड क्लास के लोग हैं, वो दलित हो सकते हैं, आदिवासी हो सकते हैं, विस्थापन के शिकार, वे माइनॉरिटी कम्युनिटी के लोग हो सकते हैं, वे ऐसे लोग हो सकते हैं जो मेन स्ट्रीम तथाकथित जो मध्यवर्ती जातियाँ हैं या सवर्ण जातियाँ हैं, उनके भी लोग। अब कई जगह ऐसे लोग मारे गए हैं जो बच्चा चुराने के लिए अब उनको अफवाह उड़ाई गई और उनको मार डाला गया मॉब लिंचिंग के द्वारा। तो बहुत सारे सवाल उठाए गए। इन सवालों की रोशनी में अगर पूरी बहस को देखें तो सरकार के पास कुछ भी जवाब नहीं था कि आखिर अब जैसे हमने राजनाथ सिंह जी को सुना, अब उनका ये कहना है कि भाई 1984 में जो दंगा हुआ वो भी मॉब लिंचिंग उससे बहुत भयानक भयानक हुई थी। उस दंगे को कौन कहता है कि वो भयानक दंगा नहीं था? उसकी हम सब ने, पूरे देश ने निंदा की एक स्वर से। यहाँ तक कि मनमोहन सिंह जब सरकार में आए तो उनको निंदा करनी पड़ी। लेकिन भाई गुजरात के दंगे को आप कैसे भूल जाते हैं? आपके समय जो चीज़ें हो रही हैं उनको आप कैसे भूल जाते हैं? तो ये जो एक दूसरे पर बॉल फेंक रहे हैं कि आपका अपराध खराब है, मेरा अपराध सही है, ये गलत है, इसमें बुरी तरह एक्सपोज हुई है यह सरकार, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो अंत में मैं यही कहूँगा कि अविश्वास प्रस्ताव से 2019 के चुनाव के लिए एजेंडा तो नहीं सेट हुआ है, मैं नहीं मानता कि एजेंडा सेट हो गया है, लेकिन एक ऐसा लगा है कि पटरी पर दोनों खेमे जो हैं आ गए हैं कि किस पटरी पर जाना है, टोन एक सेट हुई है और ये बड़ा अहम है। 2019 के चुनाव में सरकार डिफेंसिव दिखी।
हमारे साथ बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। NewsClick देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।